हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टो माई चैनल और आज मैं आपके साथ सेर करने वाली हूँ बच्चो की ओल टाइम फैबरेट एग लैस चोकलेट फूडिंग और इस फूडिंग को मैं बिना किसी भी तरह के मैदे या फिर कोन स्टार्च के बनाने वाली हूँ क्योंकि इस फूडिंग को बनाने के लिए मैं यूज करने वाली हूँ बिस्किट तो चलिए फिर फूडिंग बनाना सुरू करते है तो फूडिंग बनाने के लिए ये मैंने गुड़े के दो बिस्किट लिये है क्योंकि ये सभी के घरों में easily available होते है आप के घर में जो भी जार में डालकर पाउडर भी बना सकते हो लेकिन मैं बस इनको ऐसे ही हाथ से चोटे चोटे टुकडों में तोड़ रही हूँ तो आप मैंने बिस्किट को तोड़ लिया है और इनको थोड़ देर के लिए साइड में रख देंगे और एक कड़ाई ये मैंने ली है और अब म इस फूरिंग को फैट फ्री मिल्क से भी बना सकते हो लेकिन फुल क्रीम मिल्क से फूरिंग जादा अच्छी बनती है और अब इस दूद को हमें तब तक उबालना है जब तक कि इसमें पहला उबाल नहीं आ जाएगा और बस दूद को उबालते हुए हमें यही ध्यान जिससे की दूद कड़ाई में लगेगा नहीं और साती में दूद पे मलाई भी नहीं आएगी तो थोड़ी दिर बाद जब दूद अच्छे से बोईल हो गया तो अब मैं इसमें एड़ कर दूंगे बिस्किट जो की हमने तोड़कर तयार किये थे और बिस्किट डालने के बाद कुछ सेकेंड के लिए बिस्किट को पहले ऐसे ही छोड़ देंगे जिससे की गरम दूद में डालने से बिस्किट अच्छे से सोफ्ट हो जाएंगे और फिर हम उन्हें अच्छे से मिक्स कर सकते हैं और थोड़ी दिर बाद जब बिस्किट अच्छे से सोफ्ट हो लेकिन मैं यहां ऐसे ही चमचे से इनको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ तो अब मैंने इनको थोड़ा सा मिक्स कर लिया है और अब इस स्टेज पर मैं इसमें एड़ करूंगी एक चमच पाउडर और करीब एक बड़ी चमच ये चोको चिप्स आप चाहो तो इनमें से किसी ए इक से ही इस फूडिंग को बना कर तयार कर सकते हो और आप जो भी चोको चिप्स या कोको पाउडर ले रहे हो वो अच्छी ब्रांड का ही यूज करें उसी से फूडिंग में टेस्ट और कलर दोनों ही अच्छा आएगा और अगर आपके पास ये दोनों ही नहीं है तो भी आप इस चोकलेट फूडिंग को बना सकते हो मैं आपको अभी आगे बताने वाली हूँ तो इन दोनों को डालने के बाद भी मैंने लगतार चलाते हुए इस फूडिंग को अच्छे से मिक्स कर लिया आप देख सकते हो कि कितने अच्छे से स्मूथ हो गई है तो अब मैं इ जादा इनांस हो जाएगा और इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद लो फ्लेम पर ही हम इसे करीब दो मिनट के लिए हो अच्छे से पका लेंगे और इस फूडिंग को बनाने में बहुत जादा समय नहीं लगता है बस हमें कर देंगे यह ऐसे सर्विंग गलास में और अगर आपकर चूकलीट टीप्सी या फिर को कोपाउडर नहीं हो तो आपको क्या करना है कि बस आपको किसीभी चूकलीट फ लेवर के बिस्केट का यूज करना है तो आपकी फूडिंग बनकर तयार हो जाएगी और सुगर को भ जाओ अब मैं इस फुडिंग को गिलास में निकाल रही है आप चाहो तो गिलास बावल किसी भी मी इस फुडिंग को सुर्व कर सकते हो और अपर इस फूडिंग को करिब एक से दो घंठे फृरिजमें ले क्योंकि ये फूडिंग ठंडि ज्यादा अच्छी लगती है और और फुडिंग को सर्व करने के बाद मैं इसको होर पे जादा अट्रेक्टिव बनाने के लिए चोको चिप से गार्निस कर दूगे तो आज की इस फुडिंग की रेसिपी आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा और साथी में अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कर ले और इस वीडियो को भी लाइक और सेर करना मत बूलिएगा तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए हसते रहिए मुस्कुराते रहिए